नमस्कार साथियों, इस topic में हम देखेंगे parallel blocks क्या होते हैं, जो कि यहाँ पे आप drawing देख रहे हैं, इसे parallel block कहा जाता है। वर्कशॉप में अलग अलग तरह के parallel block का यूज़ किया जाता है, जिसमें कि parallel block जहाँ पे हमें जॉब के ऊपर मशीनिंग करनी होती है, वहाँ पे जॉब को सेट करने के लिए parallel block का यूज़ किया जाता है। जैसे कि हमें किसी जॉब के ऊपर ड्रिलिंग करनी हो तो ड्रिलिंग का जॉब को मशीन हाउस में सेट करने के लिए parallel block का यूज़ करते हैं। Parallel blocks में बेसिकली दो टाइप्स होते हैं, जिसमें कि solid parallel blocks और adjustable parallel blocks. Solid parallel blocks जिसमें कि एक रेक्टेंगल शेप का पीस होता है, जैसे कि ये रेक्टेंगल शेप है, इसमें ये जो बना होता है ये स्टील का बना होता है और इसके ऊपर में हार्डनिंग की जाती है, साथ ही में इसको ग्राइंडिंग करके फिनिश किया जाता है। कभी-कभी इसके ऊपर लैपिंग भी की हुई होती है। Parallel block को क्लोज लिमिट तक मशीनिंग किया जाता है, यानी कि इसके जो डायमेंशन होते हैं वो एक्यूरेट साइज़ में बनाए जाते हैं। ये वाला पोर्शन और फ्लैटनेस यानी कि ऊपर वाला पोर्शन, ये जो होते हैं ये पूरी ओवरऑल लेंथ में पैरेलल होते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो साइज़ है ये यहाँ पर भी रहेगी। और parallel block जो होते हैं वो जोड़े में होते हैं, यानी कि इसको हमेशा पेयर में यूज़ करना होता है। साथ ही में इसमें दो ग्रेड होते हैं, ग्रेड ए और ग्रेड बी। ए ग्रेड वाले जो parallel blocks होते हैं उनका यूज़ फाइन एडजस्टमेंट के लिए किया जाता है, जैसे कि टूल रूम में जॉब को सेट करने के लिए ए ग्रेड वाले parallel blocks यूज़ किए जाते हैं और बी ग्रेड वाले parallel block का यूज़ वर्कशॉप में जनरल पर्पज़ के लिए किया जाता है। अब आते हैं adjustable parallel blocks. Adjustable parallel blocks यानी कि ये वाले parallel blocks, इसमें टंग और ग्रूव एक टाइप की असेंबली होती है जिसके द्वारा इसको असेंबल किया जाता है। जो एक पीस होता है इसमें एक टंग होती है और एक जो ये पीस होता है इसमें एक ग्रूव होती है। ग्रूव और टंग को आपस में मिलाया जाता है। एडजस्टेबल parallel blocks में हम जॉब की सेटिंग जो होती है वो अलग अलग हाइट के ऊपर हम उसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद में आती है डिजिग्नेशन। तो parallel block का डिजिग्नेशन कैसे लिखा जाता है? डिजिग्नेशन लिखते समय हमें उसका टाइप बताना होता है, ग्रेड बताना होता है, parallel block के साइज़ और आईएस नंबर, ये हमें डिजिग्नेशन में लिखना होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि solid parallel blocks A five into ten into hundred I S four two four one. इसका मतलब ये है कि ये जो parallel blocks है ये सॉलिड टाइप का है, इसका ग्रेड जो है वो ए टाइप का है और इसकी जो साइज़ है वो five into ten into hundred है और इसका जो इंडियन स्टैंडर्ड नंबर है वो फोर टू फोर वन है।
और यदि एडजस्टेबल Parallel block है तो उसमें adjustable parallel blocks ten into thirteen I S four two four one. इसका मतलब ये जो Parallel block है एडजस्टेबल टाइप का है, इसकी जो साइज़ है ये टेन इंटू थर्टीन है और I S number इसका फोर टू फोर वन है। तो ये हो गया Parallel block का designation. अभी चलते हैं Parallel block की साइज़। जो ए टाइप जो solid parallel block होते हैं इसकी ग्रेड और साइज़ क्या होती है। इनमें दो टाइप के ग्रेड होते हैं, ए और बी, और इसकी जो साइज़ होती है वो होती है टी डब्ल्यू एल, यानी कि जो ये जो है ये थिकनेस और ये विड्थ और ये लेंथ, ये यहाँ पे स्पेसिफिकेशन दिया गया है। सो ये जो साइज़ होती है five into ten into hundred, ये दो ग्रेड में अवेलेबल होती है, ए और बी। उसके बाद में ten into twenty into one fifty, ये भी Parallel blocks ए और बी दो ग्रेड में अवेलेबल होते हैं। उसके बाद में fifteen into twenty five into hundred, ये भी दो ग्रेड में अवेलेबल होती है। Twenty into thirty five into two hundred, ये भी ए और बी दो टाइप के ग्रेड में अवेलेबल होते हैं। उसके बाद में twenty five into forty five into two fifty, ये भी दो ग्रेड में अवेलेबल होती है। उसके बाद में thirty into sixty into two fifty, ये भी दो ग्रेड में अवेलेबल होती है। उसके बाद में thirty five into seventy into three hundred, ये भी Parallel block दो ग्रेड में अवेलेबल होती है। उसके बाद में forty into eighty into three fifty, ये सिर्फ बी ग्रेड में अवेलेबल होते हैं। और जो fifty into hundred into four hundred, ये भी बी ग्रेड में अवेलेबल होती है। सो जो solid parallel blocks होते हैं इनमें ग्रेड होते हैं, और जो एडजस्टेबल Parallel block होते हैं इनमें ग्रेड नहीं होते हैं। सो इनमें रेंज होती है, <clears throat> जैसे कि दस, दस से तेरह, ये जो है ये इसकी रेंज हो गई, यानी कि इसकी जो इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं दस एम एम से तेरह एम एम तक, और इसकी जो लेंथ है वो हो गई फोर्टी, यानी कि जो ये लेंथ हो गई इसकी फोर्टी। उसके बाद में तेरह से सोलह इसकी लेंथ होती है फिफ्टी, इसके बाद में सोलह से बीस इसकी लेंथ होती है साठ, उसके बाद में बीस से पच्चीस इसकी लेंथ होती है पैंसठ, उसके बाद में पच्चीस से तीस इसकी लेंथ होती है सत्तर, और तीस से चालीस इसकी रेंज लेंथ होती है एटी फाइव, और फोर्टी से फिफ्टी इसकी लेंथ होती है हंड्रेड। तो ये है Parallel block की साइज़, ग्रेड और रेंज। तो यही था आज के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए topic के साथ, जो कि है हमारा एंगल प्लेट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।